आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi guys, welcome to Doubtnut. तो क्वेश्चन में दिया हुआ है कि आर सी एन यानी एल्काइल साइनाइड जब हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करते हो, हाइड्रोजन सॉरी गाइस, हाइड्रोजन के साथ जब रिएक्ट करते हो in presence of sodium and alcohol, ये अल्कोहल जनरली जो होता है वो एथेनॉल होता है, जब रिएक्ट करते हो तो यहाँ पे प्राइमरी अमीन फॉर्म होता है। और जब आप एल्काइल आइसोसाइनाइड को जब रिएक्ट करते हो हाइड्रोजन के साथ in presence of Na in presence of alcohol, तो आपको सेकेंडरी अमाइन मिलता है। तो हमें डिटरमाइन करना है कि ये ये दोनों रिएक्शंस अलग क्यों है। आइसोमर होने के नाते भी ये दोनों रिएक्टेंट्स जो है ये डिफरेंट प्रोडक्ट्स क्यों फॉर्म करते हैं। तो जैसा कि आप आरसीएन में देख सकते हो, आरसीएन जो है, आरसीएन में कार्बन जो है, कार्बन एक आर ग्रुप के साथ यानी एक दूसरे कार्बन के साथ अटैच्ड है और तीन बॉन्ड्स इसने नाइट्रोजन के साथ फॉर्म किया है। तो नाइट्रोजन जो है वो तीन बॉन्ड्स ही फॉर्म कर सकता है। तो ये आरसीएन जो है ये काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है। जब आप रिड्यूस करते हो आरसीएन को, यानी आप जब हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स ऐड करते हो तो हाइड्रोजन जो है ये ट्रिपल बॉन्ड के अक्रॉस अटैच हो जाता है। तो यहाँ पे रिड्यूस करने पे, रिड्यूस करने पे यहाँ पे दो हाइड्रोजन्स आ जाते हैं और यहाँ पे दो हाइड्रोजन्स आ जाते हैं। तो यहाँ पे क्या फॉर्म होता है, R C H two N H two, यानी प्राइमरी अमीन, क्योंकि आपका जो अमीन ग्रुप है ये प्राइमरी कार्बन से कार्बन के साथ अटैच्ड है। ऑन द अदर हैंड आप जब आर एन सी यानी आइसोसाइनाइड को देखोगे तो आइसोसाइनाइड जो है इसमें आप देख सकते हो कि कार्बन जो है कार्बन पे नेगेटिव चार्ज आएगा क्योंकि सिर्फ तीन बॉन्ड्स फॉर्म किया है कार्बन ने, और एक बॉन्ड जो है यहाँ पे ये एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, और नाइट्रोजन जो है इसने चार बॉन्ड्स फॉर्म करके रखी है। तो जो यहाँ पे आप देख सकते हो कि नाइट्रोजन जो है, नाइट्रोजन एक्चुअली एक दो कार्बन के साथ अटैच्ड है, एक कार्बन जो एल्काइल ग्रुप के साथ अटैच्ड है और दूसरा ये वाला कार्बन है। तो आप जब इसे रिड्यूस करोगे यानी हाइड्रोजन जब ऐड करोगे तो हाइड्रोजन जो होते हैं वो इन डबल बॉन्ड्स के अक्रॉस लग जाते हैं। तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन ऐड, यहाँ पे रिड्यूस करने पे आपका जो आपका जो कंपाउंड होगा यहाँ पे एक हाइड्रोजन लगेगा क्योंकि नाइट्रोजन जो है ये ऑलरेडी दो बॉन्ड फॉर्म कर चुका है और स्टेबिलिटी पाने के लिए नाइट्रोजन सिर्फ तीन बॉन्ड फॉर्म कर सकता है। तो एक हाइड्रोजन यहाँ पे लगेगा और बाकी के तीन नाइट्रोजन जो है वो यहाँ पे लग जाएंगे। तो यहाँ पे क्या फॉर्म होता है, यहाँ पे R N H C H three form होता है जो कि एक सेकेंडरी अमीन है।
राइट। तो ये डिफरेंस इनके स्ट्रक्चर के डिफरेंस के वजह से ही पैदा होता है। इन दोनों कंपाउंड्स आइसोमर होने के नाते भी, आइसोमर होने के वजह भी आ, ये जो इनका जो डिफरेंट प्रोडक्ट्स है इसका कारण सिर्फ स्ट्रक्चरल डिफरेंस के, स्ट्रक्चरल डिफरेंस ही है। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या है? स्टेबिलिटी ऑफ साइनाइड। तो ऑब्वियसली ये दोनों रिएक्शन डिफरेंट क्यों हैं? Is not because of stability of cyanide. तो ये स्टेटमेंट गलत है। सेकंड स्टेटमेंट क्या है? स्टेबिलिटी ऑफ आइसोसाइनाइड, ये भी गलत है। थर्ड स्टेटमेंट क्या है? Structural difference of cyanide and isocyanide. जैसा कि हमने डिस्कस किया ये स्टेटमेंट एकदम सही है क्योंकि इन दोनों के स्ट्रक्चरल डिफरेंस के ही कारण प्राइमरी और सेकेंडरी अमीन दोनों प्रोडक्ट्स फॉर्म होते हैं each with respect to each cyanide compound, cyanide हो या आइसोसाइनाइड। तो सी ऑप्शन करेक्ट है। ऑप्शन डी क्या है? Isomerism between cyanide and isocyanide, ये एकदम गलत है। तो करेक्ट आंसर सी है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।